नमस्कार, वंदे मातरम। मैं बलदेव राजपूत, दुर्ग, छत्तीसगढ़ से। आज हम एक नोटिफिकेशन के बारे में बात करेंगे जिसमें supply exam के बारे में चर्चा होगी। आज हम देखेंगे कि durg University मतलब Hemchand Yadav Vishwavidyalay Durg में जो सप्लीमेंट्री का Form है वो कौन से, कहाँ से, कब तक भराया जाएगा। दूसरा, जो बच्चे रीवेल में डाले हैं वो अगर सप्ली आते हैं तो उनका क्या होगा। तीसरा, UFM में जो बच्चे सप्ली आए हैं उनका क्या हो सकता है, और Withheld में जिन बच्चों का रिजल्ट है वो अगर सप्ली डिक्लेयर होते हैं तो उस कंडीशन पे वो सप्लीमेंट्री का Form किस प्रकार भरेंगे, इस बारे में आज हम चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। देखिएगा, दुर्ग विश्वविद्यालय में सप्लीमेंट्री जो एग्जाम Form है वो कल से मतलब 24 तारीख से भराना चालू हो जाएगा। ये Form ऑनलाइन भराए जाएंगे और ये जो इसकी ओपनिंग डेट है मतलब जिस तारीख से Form भराना चालू होगा वो होगा 24/7/2023, मतलब 24 जुलाई से Form भराने स्टार्ट होंगे मंडे से। और ये जो Form है 7 अगस्त मतलब 7/8/2023, 7 अगस्त तक ये Form भराए जाएंगे। यहाँ पर जब भी आप Form भरते हैं तो Form भरने के बाद जो उसका प्रिंट आउट निकलेगा उस प्रिंट आउट को कॉलेज में जाके जमा करने की जो अंतिम तिथि है वो है 8 अगस्त, 8/8/2023 को स्टूडेंट्स के लिए हार्ड कॉपी सबमिट करने का डेट रखा गया है। वहीं कॉलेज जो यूनिवर्सिटी को आप सभी के जो फॉर्मेलिटीज कंप्लीट करती है उसकी तारीख 11 अगस्त मतलब 11/8/2023 को रखा गया है। अब अगर हम बात करें कि Form भरना कैसे है, उसकी ऑनलाइन चूंकि भरना है तो वेबसाइट क्या है, तो durg dot you can apply dot com में आप जाके Form भर सकते हैं, या W W W durg university dot A C dot in पर जब आप जाएंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा क्विक लिंक्स का। जब आप क्विक लिंक्स को क्लियर करें, क्लिक करेंगे तो सप्लीमेंट्री Exam Form 2023 मतलब 2023 आपको लिखा हुआ आएगा, उसे आपको क्लिक करना है। फिर आप स्टूडेंट पोर्टल से अपने पासवर्ड और आईडी की सहायता से Form भर पाएंगे। जो फीस रखी गई है वो बीए वाले बच्चों के लिए 820, b.sc. वाले बच्चों के लिए 1075 और जो आपके एमफिल या जो अपर जो कोर्सेज हैं उनके लिए 1380 के आसपास फीस रखी गई है। जब आप Form भरेंगे तो आपको फीस जो है वो और अच्छे से क्लियर हो जाएगी। अगर Form को भरते समय आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप हेल्पलाइन नंबर zero seven three one four eight five zero one four zero पर कॉल करके जो भी आपकी डाउट्स हैं उन्हें पूछ सकते हैं। मुझे ये नहीं पता कि हेल्पलाइन नंबर आपका कितना हेल्प करेगा, बट ये हेल्पलाइन नंबर आपको दिए गए हैं।
आपको ये चीज़ याद रखना है कि जब भी आप सप्लीमेंट्री का Form भरें तो उसका दो प्रिंट आउट लेना पड़ेगा। पहला प्रिंट आउट जो रहेगा, मतलब आप जब भी उसका प्रिंट आउट निकालें तो उसका एक फोटो कॉपी भी करा लीजिएगा, एक अपने पास रखना है और एक जो उसकी हार्ड कॉपी है उसमें रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स अटैच करके आपके जो कॉलेज है उसमें जमा करना है। साथ ही तीस रुपए आपको एडिशनल वहां पर देना होगा, ये रूल में लिखा हुआ है। पहला कॉपी आपको अपने घर में रखना है और दूसरी कॉपी में रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट, रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट का मतलब है जो आपका सप्लीमेंट्री का जो नेट कॉपी होगा या सप्लीमेंट्री का जो रिजल्ट की जो नेट कॉपी है उसको वहां पे पीछे लगा देना है और तीस रुपए आपको एक्स्ट्रा कॉलेज में जमा करने पड़ेंगे। तो ये जो नॉर्मल जो बच्चे सप्लीमेंट्री आए हैं durg University में उनके लिए है। अब देखिएगा durg University में ही अगर मान के चलिए कोई बच्चा फेल हुआ है, उसने रीवेल में डाला है। रीवेल में दो कैटेगरी है, एक है रीचेकिंग और दूसरा है रिकाउंटिंग। कोई भी बच्चा जो दो सब्जेक्ट में या तीन सब्जेक्ट में फेल रहा होगा उसने रीचेकिंग या रिकाउंटिंग में डाला होगा। अब अगर रीचेकिंग और रिकाउंटिंग में वो बच्चा, उसका रिजल्ट जो फेल था उसका रिजल्ट क्या हो जाता है, सप्ली। मतलब अगर कोई बच्चा दो सब्जेक्ट में फेल था, अगर वो एक सब्जेक्ट में पास हो जाएगा तो उसका एक सब्जेक्ट क्या लग जाएगा, सप्ली। उसी प्रकार अगर कोई बच्चा तीन सब्जेक्ट में फेल था और रीवेल में वो दो सब्जेक्ट में पास हो जाता है और एक सब्जेक्ट में अगर उसका सप्ली आता है तो इस कंडीशन पे उसको तीन दिन का समय मिलेगा सप्लीमेंट्री Form भरने के बाद। मतलब सप्लीमेंट्री का Form भरने के लिए उसे तीन दिन का समय दिया जाएगा, क्योंकि जो durg University है उसमें होता यह है कि जो रीवेल का रिजल्ट है वो सप्लीमेंट्री एग्जाम के आठ या दस दिन पहले या दो दिन पहले आता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मान के चलिए बहुत ज़्यादा लेट रिजल्ट आता है रीवेल का, तो और कोई बच्चा फेल रहा होगा, मतलब अगर दो सब्जेक्ट में फेल रहा होगा तो अगर एक सब्जेक्ट पास कर जाता है, तीन सब्जेक्ट में फेल रहा होगा और वो दो सब्जेक्ट पास करके अगर उसका सप्ली लग जाता है, तो इस कंडीशन पे एग्जाम के एक दिन पहले तक वो कॉलेज में, वो यूनिवर्सिटी में जाके अपना जो Form है वो सप्ली का सबमिट कर सकता है। एक जो उसकी शुल्क है, जो ये आपका एग्जाम फीस है, उसे पे करके वो जो है एग्जाम में बैठ सकता है। फिर से मैं रिपीट कर देता हूं कि कोई भी बच्चा अगर रीवेल में Fail से पास होता है उस कंडीशन पे उसे अगर ये जो डेट है सप्लीमेंट्री का निकल जाने के बाद भी जिस दिन उसका नेट में रिजल्ट आएगा उससे तीन दिन के अंदर वो जो है सप्ली के लिए अप्लाई कर सकता है। उसको जो भी शुल्क है सप्लीमेंट्री का वो देना होगा, उसके बाद वो सप्लीमेंट्री का पेपर दे पाएगा।
तो ये था जो रीवेल में जो बच्चे फेल हैं और अगर वो सप्ली आते हैं तो उनके लिए ऐसी व्यवस्था की गई है। मैक्सिमम जो रखा गया है वो एक दिन, मान के चलिए वेंसडे मतलब बुधवार को अगर आपका पेपर होना है और शनिवार या रविवार को अगर आपका रिजल्ट आता है तो आप मंडे कॉलेज में जाकर, यूनिवर्सिटी में जाकर आप क्या कर सकते हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं कि भाई मैं इस सब्जेक्ट में पास हो गया हूं, तो उस कंडीशन पे भी आप जो है वो सप्लीमेंट्री का एग्जाम दे पाएंगे। अब आते हैं नकल प्रकरण मतलब UFM में जिन भी बच्चों का कैटेगरी ए और बी आया है, कैटेगरी ए में कैसे बच्चे थे जिनको कोई भी पनिशमेंट नहीं दिया गया, कैटेगरी बी में ऐसे बच्चे थे जिनका एक पेपर कैंसिल कर दिया गया। तो जो भी कैटेगरी ए और बी में जितने भी बच्चे सप्लीमेंट्री आए हैं वो क्या करेंगे कि उनका जो नेट कॉपी है UFM का, उनका जो रिजल्ट का जो जिसमें UFM लिख के आ रहा था वो, और जब वो UFM आए होंगे तो उसका एक पीडीएफ जारी किया गया होगा, उसमें अपने नाम का जो है वो वाली फोटोकॉपी वो ले लें और उसके बाद अगर रिजल्ट आ जाता है तो रिजल्ट जमा करना है, और अगर रिजल्ट नहीं आएगा तो UFM का जो पीडीएफ आया है वो, दूसरा जो नेट कॉपी है वो सप्लीमेंट्री फॉर्म के साथ भरकर कॉलेज में जमा कर सकते हैं। वो भी इसी प्रोसेस का यूज़ करेंगे जिसमें supply exam Form 24 जुलाई से 8 अगस्त के बीच है। तो जो UFM में जिनका भी सप्ली लगा है उन बच्चों को भी जो फॉर्म है सप्लीमेंट्री का वो 24 जुलाई से 7 अगस्त के बीच ही भरना है। अब एक और कैटेगरी में आते हैं Withheld, रोके गए रिजल्ट। कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनका रिजल्ट रोक दिया गया है। अब अगर ये मान लिया जाए कि उन बच्चों का रिजल्ट 24 अगस्त से लेकर, सॉरी 24 जुलाई से लेकर 7 अगस्त के बीच अगर उनका रिजल्ट आ जाता है तो इसी बीच वह सप्लीमेंट्री का फॉर्म भर सकते हैं। याद रखिएगा ये वो बच्चे होंगे जो Withheld में सप्ली आए हैं। तो जो बच्चे Withheld में सप्ली आए हैं, अगर इस बीच में अगर उनका रिजल्ट आ जाता है और उन्हें सप्ली डिक्लेयर किया गया है तो वो 24 जुलाई से 7 अगस्त के बीच फॉर्म भर सकते हैं। अगर वो बच्चे जो ये डेट है वो क्रॉस कर जाते हैं, मतलब Withheld का रिजल्ट जो है वो 7 अगस्त के बाद आता है, तो उस कंडीशन पे उनको 3 दिन का समय दिया जाएगा कि वो जो हैं, जो बच्चे सप्लीमेंट्री आए हैं वो अपना फॉर्म भर सकें। तो durg University ने सप्लीमेंट्री एग्जाम की पूरी तैयारी कर ली है, जहां पर उन्होंने सप्ली वाले जो बच्चे हैं उनके लिए एक क्राइटेरिया बना के रखा है। जो बच्चे रिवेल में पास होंगे, Fail से पास होंगे, उनके लिए क्राइटेरिया बना के रखा हुआ है। UFM वालों बच्चों के लिए भी उन्होंने पूरे गाइडलाइन बना के रखी हुई है और Withheld के लिए। तो ये जो पूरा कॉन्सेप्ट है वो सप्लीमेंट्री को जो ध्यान में रखते हुए durg University ने जारी किया है।
अगर इस, अगर मान के चलिए अगर कोई बच्चा जो है वो अगर रीवेल में पास हो जाता है और सप्ली कैंडिडेट रहा होगा और अगर वो पास हो जाता है तो उस कंडीशन पे उसका पैसा वापस होगा, यह भी यूनिवर्सिटी ने क्लियर कर दिया है। अगर आपको यूनिवर्सिटी से आपके सप्लीमेंट्री एग्जाम की फीस अगर वापस चाहिए तो उसके लिए क्या प्रोसेस होता है वह मैंने पहले ही इसके ऊपर एक वीडियो बना के रखा हुआ है। लिंक में मैं आपको डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, सॉरी डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, तो आप वहां जाके देख सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि सप्लीमेंट्री का ये जो नोटिफिकेशन कॉलेज द्वारा दिया गया था उसे मैं आपको समझा पाया हूं। अपने वो दोस्त जो सप्लीमेंट्री आए हैं या जिन्होंने UFM फेस किया है या जिन्हें री-, जिन्होंने रीवेल में Form डाला है, उनको अगर आपको उचित लगे तो इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर, सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।